सुसाइटी में लड़कियां, माएं, बेहनें जब भी यहां से निकलती हैं इस गेट से उनको इतनी परशानी का सामना करना पड़ता है हमारे बच्चे हैं, जवान हो रहे हैं, हम खुद शाम को निकलते हुएं, यहां से बहुत दरते हैं और इस ठेके की वज़ा से जो यहां पर शाम को भीड होती है, उसकी वज़ा से हम सब को बहुत परशानी हो रही है और उसकी वज़ा से यहां पे ढापे, पान की दुकान जो आज है बंध है यह सब कुछ उसी की वज़ा से चल रहा है जो यहां पे कार ठीक कराने आ रहे हैं वो भी खड़े होके जब तक गाड़ी ठीक हो रही है महां पे शरापी रहे हैं इसकी वज़ा से सारा महौल खराब हो चुका है सिरफ बेटियां ही नहीं हम अपने जो बच्चे हैं जो लड़के हैं उनको भी नहीं बेच पाते हैं शाम होते ही डर सा लगना शुरू हो जाता है कि जैसे ही यहां से निकलेंगे तो पदा नहीं हमारी बेटी वापिस आएगी या नहीं और यह बिलकुल सही कह रही हूँ मैं शैस यहां पे जितने मी लोग रहने वाले हैं पंचवटी गंगोतरी यहां पे जब यह मार्केट खुली थी हमें लगा था कि मार्केट खुल गई है सारा जरूरी समान हमें हरोस का यहां मिलेगा हमें कहीं दूर नहीं जाना और इस मार्केट के खुलने के बाद हमें लगा कि सिर्व एक ठेका और ठेका ही है जो चल रहा है यहां पे कि कि यहां और कुछ नहीं है और इस पूरी मार्केट में छटों पे हर तरह के नजायस काम होते हैं यहां शराब हमारे समाज कर्यां से हमारा यहां से निकलना मुश कि अपना में विजिते हैं लोग आते हैं बसंदा हो जाते हैं लेकिन वो किते हैं नहीं हम यहां मकान हैं आध्यू और इस हम नहीं करी देंगे यह जीना दुश्मार हो चुका हुआ है देखना हो बंद करो उन चिताब के ढ़कर बंद करो सारे बोलेंगे बंद करो, बंद करो, बंद करो, महिला की सुरक्षा के लिए है ये जरूरी कदम, शराप का देखा हो बारो, कान्यवाद